नवरात्रि का आज तीसरा दिन है और इस दिन मां दुर्गा के तीसरे स्वरूप चंद्रघंटा की पूजा की जाएगी। मां चंद्रघंटा के हाथों में त्रिशूल, धनुष, गदा और तलवार है। इनके माथे पर घंटे के आकार में अर्धचंद्र विराजमान है। इसी वजह से ये चंद्रघंटा कहलाती हैं। उनके दस हाथ हैं। हर हाथ में अलग अलग शस्त्र हैं। वे हमें आसुरी शक्तियों से रक्षा करती हैं। मां चंद्रघंटा की आराधना करने से मनुष्य का मानसिक, शारीरिक और आर्थिक कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। इसीलिए हमें मां चंद्रघंटा वो की पूजा करनी चाहिए। माता चंद्रघंटा को दूध से बनी खीर, मिठाइयों का भोग लगाने से मां प्रसन्न हो जाती है। महामंत्र या देवी सर्वभूतेषु मां चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।